ज़िंदगी के सफ़र में आराम से चलते रहो, उतार चढ़ाव तो आते ही रहेंगे, बस गियर बदलते रहो। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में डिस्कशन करेंगे 6 सितंबर के करंट अफेयर पर। देखिए आज के वीडियो में टोटल हम तेरह करंट अफेयर पर डिस्कशन करेंगे और साथ ही इनके स्पेशल फैक्ट को हम पूरी डिटेल में जानेंगे। और देखिए इस वीडियो के लास्ट में आपसे पाँच क्वेश्चन भी पूछेंगे, तो आपको इन पाँचों प्रश्नों के जवाब भी देने हैं। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान रखिए। देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको आज करंट अफेयर के PDF link मिल जाएगी। और इस चैनल से ऐसे ही वीडियोस के ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और वीडियो को देखने के बाद इसको लाइक करके इसको सभी व्हाट्सएप और Teligram Group में शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि और भी छात्र इस वीडियो को देख के इससे लाभ ले सकें। और देखिए नीचे हमारे सोशल मीडिया की लिंक दी गई है, तो उस पर क्लिक करके आप इन सबको ज्वाइन करिए, क्योंकि यहाँ पे भी आपको जीएस और करंट अफेयर के अपडेट मिलते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर्स को। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कल के करंट अफेयर्स में पूछे गए सभी क्वेश्चन अपडेट के सही उत्तरों की। देखिए कल के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न था कि हाल ही में कहाँ पर नमस्ते पैसिफिक नामक सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। तो देखिए ये प्लेस आपका है नई दिल्ली। और दूसरा था कि हाल ही में खादी और ग्रामोद्योग आयोग ने कहाँ पर टेराकोटा ग्राइंडर लॉन्च किया। तो देखिए उसको जो है वाराणसी में लॉन्च किया गया था अभी हाल ही में। और तीसरा था कि केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने किस स्थान पर दक्षिण पूर्व एशिया के लिए डब्ल्यू एच ओ क्षेत्रीय समिति के बहत्तरवें सत्र का उद्घाटन किया। तो देखिए आपको बता दूं ये प्लेस है नई दिल्ली। और इसके बारे में जो आपको पूरी डिटेल थी ये मैंने आपको परसों के वीडियो में बताई थी, तो परसों का वीडियो देख के इसको रिवाइज कर लीजिएगा। और देखिए चौथा था कि भारत के रक्षा मंत्री कौन हैं, तो भारत के रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी। और पांचवा था कि India's last frontier the story of north western frontier province of Pakistan नामक पुस्तक किसने लिखा है। तो देखिए इस पुस्तक को लिखा है राघवेंद्र सिंह ने। और आज के करंट अफेयर का पहला प्रश्न है कि भारत का सबसे ऊंचा एयर ट्रैफिक कंट्रोल यानी कि एटीसी टावर जो है ये किस हवाई अड्डे पर बनाया गया है। तो देखिए ये हवाई अड्डा आपका दिल्ली का इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। तो फिर से बता दूं कि दिल्ली के इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर अभी हाल ही में भारत का जो है सबसे ऊंचा एयर ट्रैफिक कंट्रोल यानी कि एटीसी टावर बनाया गया है। और देखिए आप बता दूं कि जो आपका ये इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है तो इस पर जो निर्मित ये आपका भारत का सबसे ऊंचा एटीसी टावर है, ठीक है, तो ये जो है 102 मीटर ऊंचा है। देखिए इस एटीसी टावर की एग्जैक्ट ऊंचाई है 101.9 मीटर, लेकिन इसको जो है राउंड फिगर में 102 मीटर कहा जा रहा है, ठीक है। और देखिए आप बता दूं कि ये एटीसी टावर जो है भारत का सबसे ऊंचा और विश्व के ऊंचे एटीसी टावरों में से एक है। देखिए बता दूं कि इसके बनाने में जो है कुल 350 करोड़ रुपए की लागत आई है और इसमें जो है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा करीब 60 करोड़ रुपए के आधुनिक उपकरण लगाए गए हैं। तो ये डिटेल्स आपको इस एटीसी यानी कि एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर के बारे में याद रखना है। लेकिन सबसे पहले क्या रखना है कि जो भारत का सबसे ऊंचा एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर है, ठीक है, तो इसको अभी हाल ही में इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर, जो कि दिल्ली में स्थित है, इस पर बनाया गया है। और देखिए दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किसे lamp of peace of Saint Francis पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो देखिए जो आपका 2019 का lamp of peace of Saint Francis पुरस्कार है, ये दिया गया मोहम्मद यूनुस को। और मोहम्मद यूनुस को इनके बारे में बता दूं आपको, देखिए ये जो है बांग्लादेश के नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, जिनका नाम है प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस, ठीक है। तो इनको जो है शांति और सद्भाव स्थापित करने के करने में जो है इनके योगदान के लिए ये सम्मान इनको दिया गया है। देखिए इस पुरस्कार के बारे में एक लाइन में जान लेते हैं। देखिए जो आपका ये lamp of peace of Saint Francis पुरस्कार है, ठीक है, तो ये पुरस्कार एक व्यक्ति द्वारा लोगों में शांति और संवाद को बढ़ावा देने के प्रतिष्ठित कार्य के लिए जो है प्रदान किया जाता है। तो ये पूरी डिटेल आपको याद रखनी है, लेकिन सबसे पहले विनर का नाम रखना है। 2019 का जो lamp of peace of Saint Francis पुरस्कार है, ये दिया गया है बांग्लादेश के नोबेल पुरस्कार विजेता प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस को। और देखिए इस पुरस्कार के बारे में कुछ और भी विशेष फैक्ट है, इनको भी जान लेते हैं, ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। देखिए जो आपका lamp of peace of Saint Francis पुरस्कार है, ये पहली बार जो है 1981 में, यानी कि 1981 में पोलैंड के मजदूर संघ के नेता लेक वालेसा को दिया गया था। और देखिए इस पुरस्कार से अब तक जो है दलाई लामा को, मिखाइल गोर्बाचोव को और एंजेला मार्केल को, देखिए अंग्रेजी में एंजेला मार्केल लिखा होता है, हिंदी में इसके डिफरेंट डिफरेंट मतलब जो भी लिख लीजिए, स्पेलिंग अंग्रेजी में वही रहेगी। तो एंजेला मार्केल को जो है दिया गया था, ठीक है। तो ये डिटेल्स आपको याद रखनी है। और तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में भारत और अमेरिका के मध्य कौन सा संयुक्त युद्धाभ्यास आरंभ हुआ? तो देखिए आपको बता दूं कि भारत और अमेरिका के बीच में जो है युद्ध अभ्यास नामक जो है एक युद्ध अभ्यास आयोजित किया जाता है। और जो आपका युद्ध अभ्यास 2019 है, ठीक है, तो ये जो है इस बार वाशिंगटन के नज़दीक joint base base Lewis McChord USA में जो है आयोजित किया जा रहा है। देखिए आपको बता दूं कि जो आपका ये युद्ध अभ्यास है, इसका नाम है युद्ध अभ्यास, ठीक है, तो नाम ही युद्ध अभ्यास है। ये भारत और अमेरिका के सेनाओं के बीच में किया जाता है। और ये युद्ध युद्ध अभ्यास जो है ये बारी बारी से एक बार भारत में आयोजित होता है और एक बार अमेरिका में। तो इस बार इसका आयोजन जो है अमेरिका में किया जा रहा है और पिछली बार भारत में किया गया था। और सबसे विशेष पॉइंट है कि ये जो है इस युद्धाभ्यास का पंद्रहवां संस्करण है, जो कि अमेरिका में, अमेरिका के वाशिंगटन के नज़दीक ज्वाइंट बेस लेविस मैकार्ड में आयोजित किया जा रहा है। तो आप देखिए यहाँ पे डेट और प्लेस याद रखना, ठीक है, यही एग्जाम में पूछे जाते हैं। और एक बेसिक पॉइंट कभी पूछ लेता है कि युद्ध अभ्यास किन दो देशों की सेनाओं के बीच का संयुक्त सैन्य अभ्यास है, तो ये जो है भारत और अमेरिका की सेनाओं के बीच का संयुक्त सैन्य अभ्यास है। और देखिए चौथा प्रश्न है कि लेसोथो में भारत के नए उच्चायुक्त कौन बने? तो देखिए लेसोथो जो है आपका एक साउथ अफ्रीकन कंट्री है और यहाँ पर जो है जयदीप सरकार को भारत का नया उच्चायुक्त नियुक्त किया गया है, ठीक है। देखिए लेसोथो के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। देखिए जो आपका लेसोथो है, ठीक है, तो ये आपका साउथ अफ्रीका में स्थित है। देखिए अगर अफ्रीका के दक्षिणी भाग को हम देखें तो कुछ इस स्थान पर आपका लेसोथो दिखेगा और इसकी राजधानी जो है ये आपका है मसारू। और देखिए आपको बता दूं कि इसकी करेंसीज हैं साउथ अफ्रीकन रैंड और लेसोथो लूटी, ठीक है। तो ये डिटेल्स आपको याद रखना है लेसोथो के बारे में। लेकिन सबसे पहले क्या रखना है, अभी हाल ही में जयदीप सरकार जी को लेसोथो में भारत के नए उच्चायुक्त के रूप में जो है अपॉइंट किया गया है।
और पांचवा प्रश्न है कि किस मंत्रालय ने 15 सितंबर से एक बार इस्तेमाल होने वाले यानी कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक के उपयोग को जो है पूरी तरीके से बंद करने की घोषणा की है? तो देखिए ये मंत्रालय आपका है खाद्य मंत्रालय और ये बहुत ही बढ़िया कदम है, मैं खुद इसकी तारीफ करता हूँ। देखिए कि जो है प्लास्टिक पॉल्यूशन पूरी धरती पे बढ़ता जा रहा है। देखिए भारत के वर्तमान में जो खाद्य मंत्री इनका नाम है रामविलास पासवान, ठीक है। तो जो आपके पासवान जी इन्होंने पंद्रह सितंबर से खाद्य मंत्रालय और उसके अधीन आने वाले सभी सार्वजनिक उपक्रमों में एक बार इस्तेमाल होने वाले प्लास्टिक यानी कि सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल पर पूरी तरीके से प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है और इसके लिए एक सैल्यूट है रामविलास पासवान जी को। देखिए छठा प्रश्न है कि इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी सर्वेक्षण के अनुसार विश्व का कौन सा शहर रहने योग्य स्थानों की सूची में पहले स्थान पर है? तो देखिए विश्व का ये शहर आपका है वियना, जो कि ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। और इसके बारे में बहुत ही विशेष चीज़ें आपको बताने जा रहा हूँ और आपको बता दे रहा हूँ पहले कि यहाँ से एक प्रश्न निश्चित रूप से एग्जाम में आएगा, तो ध्यान सुनिएगा। देखिए अभी हाल ही में जो आपका इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट है तो इसने अपने सर्वे के अनुसार जो है एक रैंकिंग जारी की है और इसने बताया है कि जो आपका वियना शहर है ऑस्ट्रेलिया का, ठीक है, तो ये जो है दुनिया में रहने योग्य स्थानों की सूची में पहले स्थान पर है। और देखिए जो आपकी ये टॉप टॉप टेन की इसने देखिए बता दूं कि कोई भी रैंकिंग जारी की जाती है तो उसमें जो है चाहे जितने भी लोग हों, लेकिन एक टॉप टेन की सूची यानी कि शुरुआती दस देशों की सूची जारी की जाती है। तो इस बार जो है इस टॉप टेन की सूची में ऑस्ट्रेलिया के तीन शहर जो है ये पहले स्थान पर हैं। और इस शहर कौन कौन से हैं? देखिए टॉप टेन में ऑस्ट्रेलिया का जो मेलबर्न है ये दूसरे स्थान पर है। पहले तो उन्होंने बता दिया कि ऑस्ट्रेलिया का वियना शहर पहले स्थान पर है और ऑस्ट्रेलिया का ही मेलबर्न जो है दूसरे स्थान पर है और ऑस्ट्रेलिया का जो सिडनी शहर है ये तीसरे स्थान पर है, ठीक है। और देखिए विश्व के सबसे सर्वोत्तम जो है रहने योग्य स्थानों की सूची में जो आपका दिल्ली है और मुंबई है, ठीक है, तो दिल्ली एक सौ अठारहवें स्थान पर है और मुंबई एक सौ उन्नीसवें नंबर पर है। तो आइए टॉप टेन की सूची को हम पूरा देख ही लेते हैं कौन कौन से शहर जो है टॉप टेन में शामिल हैं। देखिए ऑस्ट्रेलिया का वियना शहर पहले स्थान पर है और ऑस्ट्रेलिया का ही मेलबर्न दूसरे स्थान पर है और ऑस्ट्रेलिया का सिडनी जो है ये आपका जो है तीसरे स्थान पर है। जापान का ओसाका शहर चौथे स्थान पर है। कनाडा का कैलगरी शहर जो है ये पाँचवें स्थान पर है और कनाडा का वैंकूवर छठे स्थान पर है और कनाडा का ही टोरंटो जो है ये सातवें स्थान पर है। और जो जापान की राजधानी टोक्यो ये आपकी आठवें स्थान पर है। और जो आपका डेनमार्क है, ठीक है, तो डेनमार्क का जो है कोपेनहेगन जो है ये नौवें स्थान पर है। और ऑस्ट्रेलिया का एक और शहर है, ठीक है, जो कि दसवें स्थान पर है, इसका नाम है एडिलेड। तो टोटल ऑस्ट्रेलिया के चार शहरों को जो है इस टॉप टेन की सूची में जगह मिली है, लेकिन शुरुआती जो आपका टॉप थ्री है, ठीक है, तो टॉप थ्री में ऑस्ट्रेलिया के तीन शहर हैं। ये फैक्ट आपको ऐसी कंपैरेटिव तरीके से याद रखनी जो मैंने आपको बताया, ठीक है। और सातवां प्रश्न है कि हाल ही में कहाँ पर इंडिया अफ्रीका पार्टनरशिप पर राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया? तो देखिए आपको बता दूँ ये प्लेस आपका नई दिल्ली है। नई दिल्ली में हाल ही में इंडिया अफ्रीका पार्टनरशिप पर एक राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया और इस सम्मेलन को संबोधित किया भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी ने। और ये क्या बता दूं कि आपको इस सम्मेलन का जो आयोजन है ये विश्व मामलों की भारतीय परिषद यानी कि आई सी डब्ल्यू के द्वारा जो है किया गया था।
और आठवां प्रश्न है कि हाल ही में लैसेंट में प्रकाशित शोध पत्र के अनुसार किस देश में कार्डियोवैस्कुलर रोगों के कारण होने वाली मृत्यु दर जो है ये उच्च है? तो देखिए ये देश अपना भारत ही है। भारत में जो आपकी हृदय से संबंधित रोग हैं, ठीक है, ये बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो अभी हाल ही में जो आपका लैसेंट है इसमें प्रकाशित एक शोध पत्र के अनुसार जो है जो आपका कार्डियोवैस्कुलर रोग है, ठीक है, तो इसके कारण होने वाली मृत्यु दर जो है भारत में सबसे ज़्यादा है। देखिए इस शोध पत्र में निम्न आय वाले देशों एवं मध्यम आय वाले देशों में घरेलू वायु प्रदूषण यानी कि जो आपका एयर पॉल्यूशन है, ठीक है, तो इसको कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ यानी कि जो आपकी कार्डियोवैस्कुलर रोग हैं तो इसके जो है एक प्रमुख कारण के रूप में जो है पहचाना गया है। तो एयर पॉल्यूशन बहुत बड़ा कारण है। देखिए एयर पॉल्यूशन जो है ये इससे सबसे ज़्यादा प्रभावित अपना भारत का जो दिल्ली शहर है, ठीक है, ये सबसे ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे गाड़ियों की संख्या इतनी ज़्यादा है, यहाँ पे सी एफ सी वगैरह मतलब बहुत इसका इमिशन होता है। तो दिल्ली की हवा जो है सबसे ख़राब है वर्तमान में। और देखिए आप बता दूँ जो आपका कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ है, ठीक है, ये हृदय और रक्त वाहिकाओं से संबंधित बीमारियों का समूह होता है। इसको आप याद रखेंगे क्योंकि बहुत लोगों को पता नहीं होगा, क्योंकि बहुत लोग साइंस स्ट्रीम से नहीं होते हैं। तो फिर से बता दूं कि कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ होते हैं ये हृदय और रक्त वाहिकाओं से संबंधित बीमारियों का समूह होता है। और नौवां प्रश्न है कि भारत सरकार ने हाल ही में एड्स, टीबी और मलेरिया हेतु वैश्विक फंड के लिए कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर के योगदान की घोषणा की है? तो देखिए ये अमाउंट आपका है 22 मिलियन अमेरिकी डॉलर, ठीक है। तो भारत सरकार ने हाल ही में एड्स, टीबी और मलेरिया हेतु वैश्विक फंड यानी कि global fund for AIDS, TB and malaria के लिए जो है यानी कि जी एफ टी एम के लिए जो है टोटल 22 मिलियन अमेरिकी डॉलर के योगदान की घोषणा की है। तो आइए इसको थोड़ा सा एक बार फिर से हम रिपीट कर लेते हैं और डिटेल में जान लेते हैं। देखिए एड्स, टीबी और मलेरिया हेतु जो आपका वैश्विक फंड है इसको अंग्रेजी में हम कहते हैं global fund for AIDS, TB and malaria, उसको शॉर्ट में कहते हैं जी एफ टी एम, ठीक है। तो ये जो है सार्वभौमिक स्वास्थ्य और इन तीनों बीमारियों की महामारियों से लड़ने हेतु जो है एक समर्पित फंड है, इसको आप याद रखेंगे। दसवां प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पुलिस विभाग को राज्य में चलने वाले निजी वाहनों पर जाति, पद, गांव का नाम और विभिन्न चिन्हों, स्लोगन के इस्तेमाल को जो है बंद कराने का निर्देश दिया है? तो देखिए ये निर्देश अभी हाल ही में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जो है दिया, ठीक है। तो अशोक गहलोत जी ने क्या कहा है कि अब जो गाड़ियाँ हैं, ठीक है, उन पर ऐसे स्लोगन नहीं होंगे, पटेल जी, गुर्जर जी की गाड़ी या फिर बाबा जी की गाड़ी, ठीक है। ठीक है, यहाँ पे लिखा है ई ढोला तो ऐसे ही चलेगा, मतलब जो इनकी गाड़ी है ये ऐसे ही चलेगी स्पीड में। तो इन सब चीज़ों पे जो है प्रतिबंध लगाने की घोषणा अभी हाल ही में राजस्थान की सरकार के द्वारा की गई है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। और देखिए ग्यारहवां प्रश्न है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच और मुख्य चयनकर्ता कौन बने हैं? तो देखिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम के नए मुख्य कोच और मुख्य चयनकर्ता बने हैं मिसबाह उल हक। और देखिए इनके साथ में एक और खिलाड़ी हैं जो पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं, वकार यूनिस, ठीक है। तो वकार यूनुस को जो है इनके साथ में यानी कि मिसबाह उल हक के साथ में जो है नए गेंदबाज कोच के रूप में अपॉइंट किया गया है। तो नए मुख्य कोच कौन बने हैं? मिसबाह उल हक बने हैं। और जो गेंदबाजी के कोच बने हैं पाकिस्तान के, इनका नाम है वकार यूनिस। ये दोनों चीज़ें याद रखना है, हमारा पड़ोसी देश है, भले ही बदतमीज़ है, लेकिन एग्जामिनर पूछ लेता तो हम क्या करें, हमें बताना पड़ता है आपको।
और देखिए बारहवां प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस जो है ये आपका पाँच सितंबर को हर साल मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? देखिए जो आपका यूनाइटेड नेशंस यानी कि संयुक्त राष्ट्र है, ये हर साल जो है पाँच सितंबर को मदर टेरेसा के निधन की वर्षगांठ मनाने के लिए जो है पाँच सितंबर की तारीख इसने जो है चुनी है। तो पाँच सितंबर को हर साल हम अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस के रूप में मनाते हैं। तेरहवां प्रश्न है कि किस तिथि को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो देखिए ये डेट आपको सबको पता है। कल आपने जो है बहुत लोगों ने मुझे विश भी किया था, तो उन सभी लोगों को धन्यवाद। बहुत लोगों को मैं रिप्लाई नहीं दे पाया क्योंकि इतने लाखों मैसेज आते हैं कि मतलब सबको रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं होता है। तो एक बार फिर से आपको शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। देखिए शिक्षक दिवस जो है ये आपका पाँच सितंबर को हर साल मनाता है और यहाँ पे एक फ़ोटो दिख रही है, ये जो है इससे जुड़े हुए हैं, मतलब इस दिवस से जुड़े हुए हैं। देखिए ये जो है भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति और भारत के दूसरे राष्ट्रपति हैं सर्वपल्ली राधाकृष्णन, ठीक है। तो इनकी जयंती पाँच सितंबर को होती है और इन्हीं की याद में हर साल पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। देखिए भारत में जो है पाँच सितंबर को हम टीचर्स डे मनाते हैं, लेकिन पूरी दुनिया में जो है जो आपका अंतर्राष्ट्रीय टीचर्स डे है, ठीक है, ये पाँच अक्टूबर को होता है। तो तारीख पाँच ही है लेकिन महीना चेंज होता है, ठीक है। तो पाँच अक्टूबर को इंटरनेशनल टीचर डे मनाया जाता है और पाँच सितंबर को जो आपका इंडियन टीचर डे यानी कि भारतीय शिक्षक दिवस है ये मनाया जाता है, ठीक है। इसको आप याद रखेंगे। तो ये थे आपके आज के सभी महत्वपूर्ण करने पर हम बात कर लेते हैं आज के सभी क्वेश्चन अपडेट। देखिए आज के क्वेश्चन अपडेट का पहला प्रश्न आपके लिए कि हैमिल्टन मसाकाद्जा किस देश के क्रिकेटर हैं, इन जल्दी से बताइए ये किस देश से जुड़े हुए हैं। और देखिए दूसरा प्रश्न है कि स्वच्छ आइकॉनिक प्लेसेस 2019 में शीर्ष स्थान पर कौन है, इसका आंसर बताइए। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कल का वीडियो देखिए इसको रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। और तीसरा प्रश्न है कि पहला आसियान अमेरिकी समुद्री अभ्यास कहाँ पर आयोजित किया गया, तो इसका आंसर बताइए जल्दी से। और चौथा प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने आईडीबीआई बैंक में कितने करोड़ रुपए के पूंजी निवेश को मंजूरी प्रदान की, इसका आंसर बताइए। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में हरियाणा में उड़ान योजना के तहत किन दो स्थानों के बीच हवाई सेवा का शुभारंभ किया गया। ये प्रश्न most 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 important exam के लिए, इसका आंसर बताइए, नहीं पता तो कल का वीडियो देख के तुरंत इसको रिवाइज कर डालिए। तो इसी के साथ आज का करंट अफेयर सेशन यहीं समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे कल के करंट अफेयर सेशन तो वीडियो को भी लाइक करके इसको शेयर कर दीजिए और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरी अगले वीडियो का अपडेट आपको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए हमारे सोशल मीडिया की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दी गई है, इसको आप जरूर कर ली ज्वाइन कर लीजिए ताकि यहाँ पे आपको जो है जीएस और करंट अफेयर की अपडेट मिल जाए। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, thank you and have a nice day.